हालो आवरेवन वालकम तो दिए फिजिक्स क्लास तुड़ेइ वी आ गोइंग तो स्टड़ी अबाउट टॉपिक फिल आस्ट्रोनॉमी और अस्ट्रोनॉमिकल टॉर्म्स स्टूरौंस अगर आप किसी ग्राउंड पे खड़े हैं और अपने इस काई का ओबजर्विशन किया हैं अगर आपने आउल डारेक्शन में टर्न करके स्काई का ओबजर किया है तो आप को कहीं पे ऐसे लगेगा कि यह जो स्काई हैं वो किसी Earth पे, Earth के किसी एक point पे टच कर रहा है, तो उस point को कहां जाता है, उस line को कहां जाता है, horizontal, जिसे माराधी में कहते है, ख्षितिज, तो इस point को जो horizon कहते हैं, तो एक astronomical term है, I mean अगर आपने space का observation करने लगे, sky का observation करने लगेगे, तो आपको ऐसे बहुत सारे टर्म्स मिल जाएंगी लाइक मेरिडियन, जैनित, नादीर, सेलेस्ट्रियल स्पीर, होरिजॉन जो की स्काय जो है अर्थ के ऊपर ग्राउन को टच करते होए हमें दिखाए देता है उस पॉइंट को होरिजॉन कहें तो ऐसे एस्ट्रोनोमिकल टर Haam start करते है पहले सेलेस्ट्रीयल स्पीर क्या है ईसी अगि अगर आप अर्थ सर पशे पे खड़ें आप और सब्सक्रावं पे खड़ेंगें गारें आप उर्थ सर पशन स्वेक्वी चुरूमने में सब्सक्राषिग पीजिए अज पर इससपे खड़ें अगर आपने स्काय को आपजर किया तो आपको ऐसे लगे का एक सरकल की तरह है और के सराउंडिंग में एक सरकल है तो यह जो सरकल है उसे कहां जाता है स्पीयर उसे कहां जाता है सेलेस्टियल स्पीयर अगर यह अगर यह अर्थ सरफेस ही यह हमारा अर्थ है और यहां पर खड़े तो यह दिखाए देता है circle की तरफ तो किसी point point के point पर हमें इसे लगता है कि जो sky वो earth के उपर touch कर रहा है तो उसे हम horizon कहते है जो कि इस point को कहते है horizon तो यह जो circle हमें दिखाए देता है वही है celestial sphere see तो earth के surrounding में एक circle है यह हमारी earth जिसके उपर सपोज हम खड़े है और उसके surrounding में एक circle है उसे कहा जाता है celestial sphere sphere है उससे कहते है celestial sphere तो इस celestial sphere में all planets, stars comments हो क्या होते है मूँ करते रहते हैं मतलब यहाँ पे stars, planets है जो मूँ करते रहते हैं celestial sphere के अंदर celestial sphere क्या है एक imaginary sphere है it is an imaginary sphere on which all planets, sun, moon and star etc. are to be lie एक ऐसा imaginary sphere है जिसके उपर all planets sun, moon, star वो लाई करते हैं सपोज यहाँ पे हमारा sun और यह बाकी planet से और यहाँ पे earth तो earth के surrounding में एक ऐसा sphere है जिसके अंदर हमें ऐसे लगता है कि sun, moon, star, planet सब लाई करते हैं इसाने imaginary हो एक imaginary sphere है the sphere of infinite radius with earth at center तो earth के center से उसकी radius बहुत ही जादा है मतलब infinite है the stars and planet moving in the sky appears to be moving on this sphere this virtual sphere is called celestial sphere तो मैं पता है stars and planet क्या कर रहे हैं, मू कर रहे हैं हमें ऐसे लगता है कि वो celestial sphere के अंदर मू कर रहे हैं तो मैंने पहले ही कहा है कि celestial sphere एक imaginary sphere है एक imaginary sphere है जो कि हमें ऐसे लगता है कि star, planet, sun, moon उसके अंदर लाई करते हैं और रहे हो रहे हो रहे हैं तो इस इस a celestial sphere I hope अब समझ गए होंगे कि celestial sphere क्या है celestial sphere is a imaginary sphere तो एक imaginary sphere है जिसके अंदर all planets, sun, moon and star लाई करते हैं Now we are going to study about नादिर and zenith see, zenith and नादिर क्या है तो celestial sphere हमने study किया है कि वो एक imaginary sphere है जैसे देखे, सपोज यह earth surface है उसके नीचे हमारी earth है मतलब यह earth है और यह earth surface है earth surface पे एक girl यहाँ पे खड़े है तो उसे क्या लग रहा है कि sky कहाँ पे तो earth को touch कर रहा है earth surface को touch कर रहा है तो यह जो sphere है तो यहाँ पे touch कर रहा है see, इस दो point पे sky earth को touch कर रहा है तो इस point को क्या कहेंगे हम horizon, क्षितीच और यह जो sphere है उसे हम कहेंगे celestial sphere तो यह imaginary sphere है now, what is a zenith तो zenith क्या है अगर आप ground पे गही पे खड़े हैं और किसी point पर आपके point से मतलब आप जहां से खड़े हैं celestial sphere आपके head के उपर से जो point celestial sphere को touch करेगा exactly, उस point को हम कहेंगे zenith, see zenith क्या है while standing on the ground the point on which celestial sphere exactly above our head it's called zenith तो यहाँ पे एक लड़की है see, तो मैंने पहले बोला this is a celestial sphere यह जो point इस सारे यहाँ पे आपको ऐसे लग रहा है touch कर रहा है कि sky क्या कर रहा है, earth को touch कर रहा है ऐसे हमें लग रहा है exactly ऐसे नहीं होता appears हमें यसे लगता है कि वो touch कर रहा है तो यह है horizon, तो zenith हम देख रहे थे तो अब ground पे खड़े है यहाँ पे ground पे खड़े है तो यह जो point पे कि जो point हमारे exactly head के उपर आता है above our head and वो celestial sphere को touch करता है तो यह जो point है तो उस point को हम क्या कहेंगे zenith तो यह लड़की यहाँ पे खड़े थी अगर वो यहाँ पे खड़े है suppose और इस point के उपर exactly वो इस point को touch कर रही है मतलब celestial sphere को touch कर रही है तो उस point को हम कहेंगे zenith so this is a zenith now नादिर क्या है तो नादिर उसके exactly opposite है जो उपर वाला point था हमारा head के उपर जो celestial sphere को touch करता है वो था zenith और वही अगर हम ground पे खड़े हैं और हमारा pair के नीचे का जो point हो celestial sphere को touch करता है तो उस point को हम कहेंगे नादिर see तो वही लड़की यहाँ पे खड़ी है the point on which celestial sphere exactly below our feet तो यह point यहाँ पे touch कर रहा है celestial sphere के उपर से मतलब celestial sphere के को touch कर रहा है इससे point को हम कहेंगे नादिर so this is the difference between zenith and नादिर तो यहाँ पे भी आपको दिखाए दे रहा है इस diagram में भी see zenith क्या है अगर कुछ आदमी यहाँ पे खड़ा है अर्थ के surface पे तो exactly उसके head के उपर जो celestial sphere को touch करता है ओ है zenith और below the below our feet उसे क्या कहते है नादिर so this is a zenith and nadir I hope you are getting the point celestial sphere and zenith and nadir so first question for the homework is explain the celestial sphere in details with diagram यह तो होगया first question second question is explain zenith and nadir with also diagram zenith and nadir क्या है वो आपको diagram के help से explain करना है और उसके बीच में difference क्या है what is the difference between zenith and nadir वो भी आपको explain करना है now अब हम देखते है now we are going to study the third astronomical terms see third term is celestial's poles to celestial sphere हमने study किया zenith and nadir study किया third term is celestial's pole तो यह हमारी अर्थे उसके rotation चलते रहते है north-south उसके poles भी है this is a north pole and this is a south pole तो celestial's poles क्या है तेखे if we extend the axis of rotation of earth in north and south direction and it will penetrate the celestial sphere at a point it's called celestial's poles and celestial celestial north pole and celestial south pole तेखे बहुत ही simple है मतलब अर्थ के उसके rotation चलते लिए अर्था एक north pole है अर्था एक south pole है see this is a north and this is south pole अगर हम इसके rotation के इसके जो pole से अगर हम उसे extend कर दे if we extend the axis of rotation of earth in north and south direction उसके rotation जो चल रही है अगर हम उसे extend कर दे north and south के direction में तो हमें क्या लगेगा कि वो celestial's celestial sphere ये उससे penetrate हो रहा it will penetrate the celestial sphere at the point तो देखे ये उसके celestial sphere के point से penetrate हो रही हमें ऐसे लगेगा तो उस point को कहा जाता है celestial north pole and celestial south pole तो मैं फिर से explain करती हूँ celestial poles क्या है हमें बता है कि earth के उसके rotation खुट के rotation चलते रहते earth rotate करती रहते तो उसकी जो axis होती है earth के rotation की अगर हमने उस axis को north and south direction में extend कर दिया तो हमें ऐसे लगेगा कि ओर celestial sphere से penetrate हो रही है तो उसे ही उस pole को कहा जाता है और जिस point पे celestial sphere से penetrate हो रही है उस pole को कहा जाता है celestial north pole and celestial south pole तो देखे यहां पे और ते तो रोटेशन कर रही है अगर हमने उसके south and north direction में उसके उसे extend कर दिया मतलब हमें इस को इस direction में extend कर दिया तो हमें ऐसे लगेगा कि ओ celestial sphere से penetrate कर रही और इस point जिस point से ओ penetrate कर रही उस point को हम कहेंगे celestial north pole और इस point को हम कहेंगे celestial south pole point where the earth axis of rotation meet with celestial sphere simply क्या है ऐसे जो point जहाँ पे earth के axis के जो rotation जेओ celestial sphere से meet कर रहे है मैं ऐसे लग रहा है तो इस point को हम कहेंगे celestial sphere तो यह है celestial sphere I hope you are getting the point celestial sphere तो next question for the homework is write a short note on celestial pole celestial pole के उपर आपको short note लिखवानी है with the help of diagram आपको diagram भी बूसकी बनानी है see next term is meridian जो astronomical terms देख रहे है उसकी next term है meridian आपके book में इस terms explain किये तो meridian क्या है अब तक हमने क्या study किया है celestial sphere zenith nadir and celestial pole celestial south pole and celestial north pole तो meridian क्या है meridian को देखने से पहले हम देखेंगे great circle क्या है तो great circle क्या है देखेंगे यह हमारी earth है sorry celestial sphere तो ऐसे जो circle कि जो हम sphere से draw कर सकते और उसका center है जो same center है as that of the earth मतलब हमारा earth का suppose ही हमारी earth है उसका center है तो हमने ऐसे circle drawn किये जो कि celestial sphere से मतलब ऐसे circle का center भी वही center है जो कि earth का center है see मैं फिस एक circle करती हूँ all the circle that can be drawn on the surface of the sphere that has the center as same as that of the sphere मतलब देखें ये तो पहले एक circle draw किया जिसका center है ए और earth का center भी क्या है वही तो एक circle क्या हो गया celestial sorry great circle ए हो गया great circle अगर हमें ऐसा एक circle बनाया तो हो गया great circle ऐसा एक circle बनाया तो हो गया great circle तो great circle क्या है जिसका center, earth के center के equal है अगर हमने ऐसे कुछ circles drawn किये कि जिसका center और earth का center एक ही तो ऐस circle को हम कहेंगे great circle तो meridian क्या है the great circle passes through celestial poles and observers, zenith and nadir it's called meridian तो देखिए meridian यहाँ पर आपको दिख रहा है यह yellow color की meridian तो meridian क्या है meridian एक great circle ही है जो कि celestial poles से pass होता है and observer zenith and nadir को भी वो touch करके जाता है यह zenith यहाँ पर इस point को हम कहते है zenith and इस point को हम कहते है nadir और celestial poles यह दोनों है celestial north pole है and celestial south pole तो ऐसा एक circle जो कि zenith को touch करता है zenith से pass होता है, nadir से pass होता है celestial pole को भी touch करता है तो देखिए एसा ही circle अन्हें ड्रो किया है जो कि नादिर को भी touch करता है जैनित को भी touch करता है and celestial poles से भी pass होता है तो ऐसे circle को ही कहां जाता है meridian so this is a meridian I hope you are getting the point meridian meridian क्या है आपको समझ मेया होगा कि meridian एक ऐसा circle ही एक great circle ही है कि जो जैनित से पास होती है नादिर से भी pass होती है और celestial north and circle pole को भी touch करके pass होती है तो ऐसे circle को हम कहते है meridian so next question for the homework explain the meridian in detail अपको meridian क्या है और detail में explain करना है with the help of diagram diagram को भी आपको draw करना है और meridian क्या है और detail में explain करना है see the next term next astronomical term is celestial equator तो हमने great circle को भी study किया है तो great circle क्या था ऐसा ही एक circle जो कि हम celestial sphere के round draw कर सकते कि जिसका center और earth का center सही है तो celestial equator भी एक great circle यह है meridian जैसा कि great circle था तो और celestial equator भी एक great circle यह तो great circle क्या है वो देखते हैं अगर हमने earth equator को all direction में penetrate किया और हमें इसे लग रहा है if uniformly expand the earth equator in all direction earth equator को अगर हमने all direction में expand किया infinitely it will penetrate the celestial sphere along circle तो क्या करेगा celestial sphere को penetrate करेगा तो ऐसे circle को कहां जाता है celestial equator so this is a celestial equator it is in the same plane as the earth equator तो क्या है यह सेम प्लैन में earth equator it is in the same plane earth equator के जो प्लैने उसके same plane में होता है celestial equator so this is a celestial equator अगर किसी equator को हमने earth equator को हमने expand किया all direction में तो क्या करता है celestial sphere से infinitely penetrated होता है तो ऐसे circle को ही कहां जाता है celestial equator so next question for the homework is write short note on celestial equator with the help of diagram आपको इसे explain करना है मैंने इस पर नोट लिखवाने के लिए कहा है तो आप यहाँ पे diagram भी आपके लिए necessary आपको diagram भी द्रौ करने है और फिर उसको explain करना है celestial equator को explain करना है now we are going to study the last astronomical term ecliptic ecliptic क्या है see the earth the earth moves around the sun seen from the earth the sun appears to move along the circle on the celestial sphere the earth moves around the sun हमें बता है earth क्या कर रहे है sun के around उसके revolution चलते रहते है from the earth हमें कहां से देख सकते है from the earth the sun appears to move along a circle on the celestial sphere तो हमें क्या लगता है earth surface की earth surface से कि sun celestial sphere में एक circle में रियोल कर रहा है rotation कर रहा है बट ऐसा नहीं होता है तो उस portion को कहां चाता है उस part को कहां चाता है eclip this circle describing the apparent motion of the sun around the earth it's called eclipse this circle describing the apparent motion apparent motion of the sun around the earth see यहां पर दिख रहा है आपको eclipse कहां पर this is the earth earth क्या कर रहे है sun के around मू कर रहे है और earth surface से हमें क्या लगे गया कि जो sun है ओ सर्कल में celestial sphere में celestial sphere के circle में मू कर रहे है बट ऐसे नहीं होता है अचले अचले इसे सिर्फ appear हमें ऐसे लगता है appears to be this circle describing the apparent motion of sun around the earth तो ऐसे लगता है कि sun की apparent motion है earth के around में उसे कहां जाता है eclipse so this is a eclipse यह है eclipse का पार्ट तो एक कुछ complicated astronomical term से eclipse I hope you are getting the point eclipse so last question हो में के लिए आपको eclipse के ऊपर note लिखने है write a short note on eclipse and आपको एट डाइग्राम भी आपर ट्रॉक करनी है और उसे detail में explain करना है तो वही एक वही हमने आपको एसे लगेगा कि यह टम्स यह वहाँ पर है तो मैंने अभी तक celestial, celestial, celestial यह word explain किया तो मैं इसका एक difference बता दी हूँ celestial और telestial bodies के है तो telestial body ऐसे body को कहा जाता है कि जो object और bodies earth surface पे उपर है earth surface में है तो ऐसे object को कहा जाता है telestial object like a stone हर एक object जो कि earth surface में stone, soil, paper, pen, pencil हर जो है telestial है celestial क्या है जो कि earth surface के बाहर है space में like earth, moon, star, sun, planets, comets यह सब क्या है celestial bodies है जो कि अभी हमने celestial, celestial लिवर्ड यूज किया है so this is a celestial terms और astronomical terms related to astronomical field I hope students you are getting the point I mean यह जो terms ही और भी जो मैंने explain की क्या आपको detail में समझ में आया होगा I hope fully खाल यह थेएड़ यह इस यह झाएग़ गर यह जाई